ठीक है। सो ड्रिलिंग कोड में हमारे पास कोड कौन कौन से आ रहे हैं?
ठीक है सर।
सबसे पहले आ रहा है हमारे पास G80, दूसरा हमारे पास आ रहा है G81, तीसरा हमारे पास आ रहा है G82, fourth आ रहा है हमारे पास G83 और लास्ट में आ रहा है G73। ये पांच कोड रहेंगे हमारे पास जिसमें हमें ड्रिलिंग करनी है। अब ड्रिलिंग करने के मेथड अलग अलग हैं। क्या क्या मेथड है? सबसे पहले तो इनका मतलब समझ आना चाहिए। जो G80 है उसका मतलब है ड्रिलिंग साइकिल कैंसिल। और यहाँ पे एक चीज और है G81। G81 का मतलब क्या है? Short drilling cycle. Cycle तो नहीं बोलेंगे इसको, शॉर्ट ड्रिलिंग ही बोलेंगे, ठीक है, क्योंकि साइकिल तो नहीं होता, एक ही बार में कट लगा के आ जाता है वापस ये। दूसरा हमारे पास है स्पॉट ड्रिल, ठीक है। और इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट जो आ रहा है वो क्या है? पेक ड्रिलिंग। और नेक्स्ट जो हमारे पास G70 आ रहा है उसका भी मतलब क्या है? Peck drilling. दोनों में फर्क क्या है? दोनों ही पेक ड्रिलिंग साइकिल है और दोनों में फर्क क्या है? पेक ड्रिलिंग जो G83 आ रहा है इसमें क्या है? Chip removal. Peck drilling cycle with chip removal, ठीक है। एक हमारे पास G83 जो है वो चिप रिमूवल और G73 जो है वो चिप ब्रेकर, ठीक है। और यहाँ पे शॉर्ट ड्रिल आ रहा है, तो शॉर्ट ड्रिल में हम पहले देख लेते हैं कि ब्लॉक क्या आएगा इसके साथ। तो हम लिख रहे हैं G81 के साथ X, Y की पोजीशन और Z मेरा माइनस कितना जाएगा, मान लो मैंने -10 ले लिया, ठीक है। और इसके साथ R आ जाएगा 2। R हमारे पास क्या चीज है? रिट्रैक्ट वैल्यू। रिट्रैक्ट वैल्यू का मतलब क्या है कि जहां से ये कटिंग खत्म करेगा वहां से ये 2 mm ऊपर आ जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट हमारे पास G82 आ रहा है स्पॉट ड्रिल। इसमें देख लेते हैं इसका ब्लॉक का क्या फंक्शन रहेगा, किस तरह से ये काम करेगा। G82 आ जाएगा, X की पोजीशन, Y की पोजीशन आ जाएगी, Z minus, मान लीजिए मैंने फिर अगेन 10 ही लिया। स्पॉट ड्रिल और शॉर्ट ड्रिल में ज्यादा फर्क नहीं है, बस एक ही चीज का फर्क है। R 2 mm जाएगा और P आएगा 1000, ठीक है। जो इसमें P है वो क्या चीज है? P है इसमें ड्वेल टाइम, ठीक है। ड्वेल टाइम का मतलब क्या है हमारे पास कि एक टाइम के लिए वो और यहाँ पे रोटेट करेगा। अब रोटेट कितना टाइम के लिए करेगा वो? 1000 is equal to 1 second, एक सेकेंड के लिए रुकेगा। सो ये जो वैल्यू है माइक्रोन्स में उठाता है। इसके बाद हमारे पास है G83। सो G83 में क्या आएगा मेरे पास? X की पोजीशन, Y की पोजीशन, Z। अब ये जो है मान लीजिए देखो स्पॉट ड्रिल और शॉर्ट ड्रिल कहाँ यूज होता है? जहाँ पे मेरे को एक छोटा ड्रिल लगाना है वहां पे शॉर्ट ड्रिल और स्पॉट ड्रिल यूज होते हैं, ठीक है। मान लीजिए मेरे को Z minus 40 mm drill लगाना है, उसके लिए मैं एक साथ इतना बड़ा ड्रिल नहीं लगाता, ठीक है। उसके लिए मैं क्या करता हूँ, पैकिंग में चला जाता हूँ। सो पैकिंग कितनी आ जाएगी मेरे पास, 5 mm की पैकिंग आ जाएगी और आर आ जाएगा 2। Z इसमें मैंने इस टाइम ज्यादा दे दिया, क्यों? क्योंकि ये हमेशा पैकिंग जाएगा। पैक का मतलब है पैकिंग, एक वैल्यू हम दे देंगे उस पैकिंग में चला जाएगा। जैसे मान लीजिए ये जो 81 और 82 जा रहा है, ये एक ही बार में 10 mm ड्रिल मार देगा, ठीक है। बट यहाँ पे पैकिंग में क्या होगा, हाँ पैकिंग में क्या होगा, Z minus 40 दे रखा है।
ठीक है सर।
अब Z minus 40 directly नहीं जाएगा, वो पैकिंग में जाएगा। तो पैकिंग के लिए मैंने डेप्थ ऑफ कट दे रखा Q5। Q5 का मतलब क्या है, डेप्थ ऑफ कट। अब वो कितने mm में डेप्थ ऑफ कट जाएगा, एक बार में वो 5 mm का कट करेगा, फिर वो 2 mm चला जाएगा, फिर वो 5 mm का कट करेगा, फिर 2 mm ऊपर आएगा, इस तरह से करेगा कटिंग, ठीक है। Q का मतलब क्या है, डेप्थ ऑफ कट। कितना पैक दे दिया मैंने, पैक दे दिया 5 mm का डेप्थ ऑफ कट, और इसको पैकिंग भी बोल सकते हैं। तो पैकिंग मैंने 5 mm की दे दी, 5-5 mm की डेप्थ भी वो कट लगाता जाएगा। सो सेम इसी तरह से G73 भी है मेरे पास। G73 और G83 दोनों सेम ही तरह से यूज होते हैं, बट दोनों में फर्क क्या है, हम दोनों में से कौन सा यूज करेंगे। देखो क्या है, जब हम drilling cycle लगा रहे हैं, ठीक है, तो हमारे पास जैसे चिप रिमूव हो रहे हैं तो it means मेरा ड्रिल बहुत सही तरीके से कटिंग कर रहा है, ठीक है। बट अगर मैं ड्रिल लगाते हुए चिप ही मेरे अंदर से ब्रेक हो रहे हैं तो वो ड्रिलिंग टूल को भी खराब करेगा और जो आपकी जॉब है जिसमें आपने ड्रिल लगाना है उसको भी खराब करेगा,
ठीक है सर।
है ना। तो इसलिए हम G73 कभी भी यूज नहीं करते हैं।
हाँ जी सर।
तो इस तरह से ये दोनों कोड हैं आपके पास। तो यहाँ पे मैं एक ड्राइंग बना लेता हूँ, 150 बाय 150 का ब्लॉक ले लेता हूँ एक। तो ड्रिल डाया मैं कितना ले लेता हूँ यहाँ पे 10 का, ठीक है। ड्रिल का डाया मैंने ले लिया 10 mm का। नेक्स्ट मैं क्या करूंगा, यहाँ पे मैं आपको G16 के साथ ही करा रहा हूँ, हालांकि मैं अभी सिंपल भी करवा सकता हूँ। ड्रिल जो है ये कॉर्नर पे भी लगा सकता हूँ, जैसा मर्जी पैटर्न आप बनाना चाहते हो वैसा पैटर्न इसमें बना सकते हो, ठीक है।
ठीक है सर।
तो एक मैंने ये ले लिया, इसका डिस्टेंस मैं यहाँ से यहाँ तक दे देता हूँ, कितना है मेरे पास 50 का। तो इसमें सब प्रोग्राम नहीं बनेंगे क्योंकि डेप्थ ही मेरी मैक्सिमम जा रही है। हाँ, अब इसको करेंगे एरे, किस एंटिटी को एरे करना है, इसको करना है। सेंटर पॉइंट उसने पिक कर लिया, मैं यहाँ पे 8 आइटम्स ले लेता हूँ, ठीक है। इन सभी को मैं ड्रिल लगा लेता हूँ, यहाँ मैं 6 ले लेता हूँ, थोड़ा जल्दी बन जाएगा प्रोग्राम, बाकी आप बना लेना जैसे भी होगा। ड्रिल डाया थोड़ा छोटा लग रहा है, मैं ड्रिल का साइज थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ 20 mm। तो आप देख सकते हो ये सारे पैटर्न के जो सर्कल हैं वो भी चेंज हो गए, ठीक है। हाँ, अब मेरे पास क्या क्या डायमेंशंस हैं, मेरे पास ये 150 बाय 150 का ब्लॉक है और सेंटर से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, 50 है।
150।
तो यहाँ पे फटाफट हम प्रोग्राम बना के देख लेते हैं किस तरह से प्रोग्राम बनेगा। तो हमने लास्ट कितना बनाया था प्रोग्राम, 13th बनाया था, कितना बनाया था? G17, G21, G90, G, कोई बात नहीं, आने दो इसको।
11।
अब आपने सेंटर अगेन वही बनाना है, ठीक है। अभी सेंटर आपने फिर वही बनाना है, या तो यहाँ से स्टार्ट कर लो क्योंकि सेंटर इसका यहीं पे आ रहा है, ये बिल्कुल सेंटर पे आ रहा है ना।
ठीक है।
इसकी तो पोजीशन पता नहीं लगेगी अगर ओरिजिन में ये बनाऊंगा तो, है ना, इसकी पोजीशन पता नहीं लगेगी।
हाँ जी। ठीक है।
तो इसकी ये बिल्कुल स्ट्रेट आ रहा है तो मैं ये वाली पोजीशन ले लेता हूँ, या फिर मैं ये वाली पोजीशन ले लूंगा, ठीक है। तो 0, 50 या फिर x की वैल्यू 0 और y की वैल्यू 50 या x की वैल्यू 0 y की वैल्यू -50, मैं दोनों में से कोई वैल्यू ले सकता हूँ। तो 0 50 ले लेते हैं, x 0 y 50 आ जाएगा, ठीक है।
ਕਿਵੇਂ ਸਰ, ਦੁਬਾਰਾ ਦੱਸਿਓ।
एक सेकेंड, मैं कह रहा हूँ कि ये जो आपके पास ड्राइंग पड़ी हुई है
ਹਾਂਜੀ ਸਰ।
इसको ध्यान से देखो, ठीक है। मैंने यहाँ पे 1 2 3 4 5 और 6, 6 आइटम्स लिए हैं यहाँ पे, ठीक है। सो सेंटर से मेरा यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, 50 है।
ਹਾਂਜੀ ਸਰ।
कल जो मैंने स्लॉट बनाया था वो यहाँ से स्टार्ट हुआ था, तो ये भी स्लॉट था मेरे पास, बट यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट नहीं है अभी आपके पास। तो मेरे पास ओरिजिन से स्ट्रेट क्या आ रहा है, ये वाला आ रहा है। अगर मैं इसकी वैल्यू फाइंड आउट करना चाहूँ तो इसकी वैल्यू मैं फाइंड आउट नहीं कर सकता अभी, क्योंकि मेरे पास डिस्टेंस नहीं दे रखा, ठीक है ना।
ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ। ਨਹੀਂ ਸਰ, ਡਿਸਟੈਂਸ ਉਹਦਾ ਸਰ, ਡਿਸਟੈਂਸ ਸਰ ਉਹਦਾ 50 ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਸਰ ਉਹਦਾ ਵੀ?
करना चाहूँ तो मैं कर भी सकता हूँ जी। डिस्टेंस 50 होगा, बट ये एंगल में है ना, तो मैं स्टार्टिंग में G16 लगा भी सकता हूँ, नहीं भी लगा, तो मैं स्टार्टिंग में भी G16 लगा सकता हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है।
ਸੈਂਟਰ ਤੋਂ।
इसका एंगल भी चेक कर लेते हैं एक बारी, एंगल कितना आ रहा है, ठीक है।
ਠੀਕ ਹੈ।
ये आ रहा है आपके पास, तो यहाँ से यहाँ तक एंगल कितना आ रहा है, 30 आ रहा है, ठीक है। और इसके बाद यहाँ से यहाँ तक एंगल कितना आ रहा है, 60 आ रहा है, इक्वल, अभी इक्वल नहीं ना रहा,
ठीक है सर।
अभी इक्वल नहीं ना रहा है यहाँ पे मेरे पास। तो ये एक 30 पे आ रहा है, एक आ रहा है 60 पे,
ठीक।
ठीक है। तो अगर मैं ये वाला ले लूंगा तो यहाँ से यहाँ तक का एंगल कितना आ जाएगा वो भी मुझे देखना पड़ेगा, इन दोनों के बीच का एंगल कितना आ रहा है, ठीक है।
हाँ जी सर।
तो वैसे मेरे पास अभी 30 भी है, फिर 60 भी है, फिर अगेन 60 भी है, मतलब दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना आ रहा है, 60 60 ही आ रहा है। मैंने यहाँ से सेंटर से देख लिया, 60 multiply 6 is equal to 360 degree, मतलब कि 6 आइटम्स हैं तो सभी में 60 60 डिग्री का मेरे पास एंगल दिखा रहा है वो। तो यहाँ से मैं एंगल ले लेता हूँ, तो x0 Y50। तो मैं अभी G16 में भी पोजीशन ले सकता हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है, बट मैं फिर भी स्ट्रेट ले रहा हूँ। मेरे को मान लीजिए मैंने G16 नहीं लगाना, तो मैं यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ, या फिर मैं यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ। तो मैंने ये वाली पोजीशन ले ली x0 Y50,
ठीक है सर।
ठीक है। तो यहाँ पे x0 Y50, Z2 आ गया आपके पास, G1 Z0, और यहाँ पे आपके पास आ गया G81। अब G81 आ गया आपके पास, और X की पोजीशन क्या आएगी, सेम वही आएगी 0, और Y कितनी आ जाएगी 50, और Z कितना आएगा माइनस, मान लीजिए, हाँ बोलो,
सर आप ओरिजिन वही सेंटर ही लेते हैं ना?
हाँ ओरिजिन वही सेंटर लिया। तो अब इसके बाद क्या करेंगे, आपको बार बार G81 लगाने की जरूरत नहीं है, आप सिंपल G16 लगाओ, X कितना आ जाएगा, मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ तो 90 प्लस 60 कितना आ जाएगा, 150 हो जाएगा। तो ये वाला ड्रिल लगा रहे हैं तो यहाँ से लेकर यहाँ तक का डिस्टेंस मुझे नहीं पता, तो मेरे को G16 में ही जाना पड़ेगा।
हाँ जी। हाँ जी सर।
तो G16 में इसकी पोजीशन क्या आ जाएगी,
X 50 आ जाएगा।
X 50, Y 60, 90, 90 plus 60, 150.
X50 Y कितना है, हाँ 150, ठीक है। तो G16 X50 Y 150, ठीक है, ये आ गया। अगेन G16 लगेगा, X कितना आ जाएगा,
X 50, Y 210.
Y कितना आएगा 210, फिर उसके बाद
G16 X 50, Y 270.
270 आ गया। Next
G16 X 50, Y 330 degree, 330 degree ना।
ठीक है, G16X, हाँ G16X
हाँ जी हाँ जी। 50
50 Y 390।
50 Y कितना है?
Y 30 ना,
Sir नहीं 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 sir,
390 क्यों होगा?
Y 30 Y 30।
30 आ जाएगा।
Y 30 आ जाएगा ना,
Yes sir.
ठीक है। सो G0 Z100 ऊपर उठा लिया, M05, M09 और M30। तो यही प्रोग्राम में आपने क्या करना है, यहाँ पे ही G83 लगा देना, G82 इसी प्रोग्राम में आपने अप्लाई करके देख लेना, सारे प्रोग्राम आपके यहीं पे चल जाएंगे, ठीक है।
ठीक है।
ठीक है सर।
तो सबसे पहले हम G81 लगा के देखते हैं किस तरह से ये प्रोग्राम चलता है। 20 का टूल था मेरा, मैंने 20 का टूल लिया, टूल स्टेशन 1 में ऐड कर देते हैं इसको।
सर फ्लैट ही लेवांगे टूल टाइप या ड्रिल?
हाँ, यहाँ पे एक चीज मोस्ट इम्पोर्टेंट है, दो टूल लेंगे हम यहाँ पे। तो ड्रिल का जो डाया है वो भी 20 लेंगे, और हम ऑफसेट जो लेंगे वो फ्लैट एंड मिल से लेंगे, टूल को कॉल करेंगे ड्रिल को। क्यों? उसका रीजन ये है कि जो आपका ड्रिल होता है उसकी जो साइड एजेस होती हैं वो टेपर में होती हैं, तो उसकी ऑफसेट प्रॉपर नहीं आएगी।
हाँ जी सर।
तो प्रॉपर ऑफसेट लेने के लिए हम एंड मिल यूज करेंगे। तो इसकी ऑफसेट ले लेते हैं हम यहाँ पे G55 में ले लेते हैं, ठीक है।
ठीक है सर।
सो यहाँ पे क्या आएगा आपके पास, Y कितना आएगा? हाँ ठीक है, Y -85, क्योंकि मेरे को जो ऑफ ओरिजिन है वो सेंटर पे लेके आना है। सो यहाँ पे हम क्या करेंगे, मेजर कर देंगे इसको। नेक्स्ट मेरे पास क्या आ रहा है, ये चीज x -85 आ गया, ठीक है। ऑफसेट आ गई मेरी
ओके सर।
ये 55 में। प्रोग्राम ले लेते हैं, पहले कितना नंबर प्रोग्राम बनाया था, 71 बना लेते हैं। फिर डिस्टरबेंस आ रही है बहुत ज्यादा।
हाँ जी सर।
अब G17, G21, G90, G94, G55, T01, M06, spindle आ गया मेरा।
सर T02 नहीं ਲਵਾਂਗੇ ਆਪਾਂ ਟੂਲ?
अच्छा ठीक है, गुड। इससे पता लगता है कि क्लास में हो तुम, ठीक है। हाँ, S2000 M03 G0X की पोजीशन क्या आ जाएगी अभी? G0X मेरे पास आ गया।
0 Y 50,
हाँ,
0 Y 50
सबसे पहले मैंने ऊपर लिया Z2 आ जाएगा, G1 Z0 feed मैंने दे दी और कूलेंट मैंने ऑन कर दिया। नेक्स्ट मेरे पास क्या है, हम G81 X कितना आ जाएगा, 0 Y 50 Z -5 और R2 आ जाएगा। G16 X
G16 X 50, Y 150,
Y, फिर
G16 X 50, Y 210,
Y 210।
G16 X 50, Y 270, G16 X 50, Y 330,
ਕਰੀ ਦੀ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ।
G16 X 50, Y 30।
तो ये पूरा प्रोग्राम आपका कंप्लीट हो गया। अभी इसको चला के देखते हैं। ये देखो पैटर्न भी दिखा रहा है ना आपको, तो मतलब हम पैटर्न के हिसाब से सही कर रहे हैं।
हाँ जी सर।
तो यहाँ से इसको चला के देख लेते हैं एक बारी।
हाँ जी।
आ गया ना ऊपर। तो Retract value का मतलब क्या है कि वो ड्रिल लगाने के बाद 2 mm ऊपर आ रहा है, ठीक है।
Yes sir.
तो यहाँ पे एक चीज और करोगे अभी आप तीनों drilling cycle को चला के देखो, ठीक है। मैंने अभी यहाँ पे G81 लगाया था, अब यहाँ पे आप G82 लगा लो, ठीक है। सो G82 में Z -5 रहेगा, R वही रहेगा, R2 के साथ P1000 लग जाएगा आपका। मतलब कि वो 1 mm के लिए क्या करेगा, ड्वेल टाइम।
एक सेकंड के लिए
हाँ, ड्वेल टाइम का मतलब क्या है, फिनिशिंग के लिए यूज होता है कि मतलब एक सेकंड के लिए वो नीचे रोटेट करेगा फिर ऊपर आएगा, ठीक है। तो इसको भी चला के देखते हैं, अभी रिप्लेस कर लेते हैं, इसको भी चला के देखते हैं। देखो रुका था ना, एक सेकंड रुका फिर ऊपर आया, एक सेकंड रुका फिर ऊपर आया, देखा आपने कि एक सेकंड के लिए नीचे रोटेट भी कर रहा था वो,
समझ आ गया सर।
ठीक है। ड्वेल टाइम का लगा पता कि एक सेकंड के लिए वो नीचे रोटेट करता है। अब यहाँ पे हम
ठीक है सर।
ठीक है सर।
G83 भी लगा के देख लेते हैं, G83 में किस तरह से होता है। G83, ठीक है, इसको रिप्लेस कर लो, XY की पोजीशन वही आएगी। Z मैं यहाँ पे थोड़ा ज्यादा ले लेता हूँ, Z minus मैं 25 ले लेता हूँ, और साथ ही में इसके Q कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा। तो मैं इसको ऑल्टर कर लेता हूँ और रिट्रैक्ट वैल्यू उतनी है, और ये मेरा P1000 नहीं आएगा यहाँ पे, ठीक है। तो इस साइकिल को भी यहाँ पे चला के देख लेते हैं। समझ आए तीनों कोड्स का?
कैसा है?
हाँ, G81 का लग गया ना पता है?
हाँ जी सर, इतना ज़्यादा पता।
हाँ जी सर।
हाँ जी सर, ਉਹਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ।
हाँ बस ठीक है। तो G83 और G82 भी सेम वैसे ही है, बस इनका G83 आपको पैकिंग में चला जाएगा, G82 में आपका वो चला जाएगा, ड्वेल टाइम चला जाएगा, एक सेकंड के लिए रोटेट करेगा नीचे फिनिशिंग के लिए, ठीक है। ठीक है, चलो आज की क्लास ओवर करते हैं।
ओके सर।
आज हमारा Topic था ड्रिलिंग साइकिल, कल हम नए टॉपिक के साथ मिलते हैं,
ठीक है sir. Okay sir.
ठीक है sir, thank you sir.
ठीक है।
Thank you sir.
ओके, चलो ध्यान रखना अपना। Okay, take care.
ठीक है sir.
Okay sir. Okay sir.
Okay sir, same.